कहां से आए हैं? माइक लीजे बोल ये क्या अरजी ले करा है बगड़ो तरगियत खराब है राजाज़ कौन है ये? बच्ची है का हुआ है? क्या नाम है बच्ची का? सिंको राजा अचा क्या हुआ है? इनके लीवर में चैंसल बता है पड़े लिखे हो? अब और बड़ी आफ होता है किसी को हम बुला लें? कोई भी पड़ा लिखा हो पड़ना चाहता हो तो रंता आजाए आओ जंदीश बो सन्याजी बाबा की सच्चे दरवार की कब से दिक्कत बनी है? तीन महीना हो रहा है तीन महीना है दादा ऐसे आजाओ माइकलो भी कहा के आओ? मैं चेतरकूर, सद्गूर नेट्चेकिसाले सद्गूर? नेट्चेकिसाले पड़े लिखे हो? जी सर कहलो? जी सर आप में किया है और आप्टोमेटे से लिखे है नेतरवाला अच्छा अच्छा मतरब कोल पड़े कहा है जो अन्तमने बता दो जी जी हमाय परचा में कहा लिखो? अभी तुसर में नहीं देखा नहीं देखो? तक यह से पड़े लिखे पर? मैं भी बैठा था आपकी दरसन की क्या आप जानते हैं आप तो साइंस पड़े हैं आप नेतरच के इसलाल से जुड़े हैं क्या आज के जमाने में ऐसा हो सकता कि कोई बिना बताए पहले से पूरी जाचे लिख दे जी सरे विश्वास है भगवान पर ही साइंस में है ऐसा कोई? साइंस में तो ऐसा नहीं है जाचों के बाद ही बताते हैं लेकिश हम बिना जाच कमी के लिखे हैं गाया है कौनमसीन ही लगाई ही या हम धर्य कहां के नहीं दिक काई पढ़िए वेटी को पूरे सरीर में दिकत बनी है खूν की कमी पीलिया बनने के बाद कमजोरी बनी दिनारी खिलाई गई जो लीबर पर अफेक्ट है 2019 से कैंसर बन गया करपा हो जाएगी आसीर बार है भूत बाधा कुछ भी नहीं है ना कोई तंत्रबाधा इसे दिनारी खिलाई गई है दिनारी इस्त्री ने खिलाई है 2018 में खिलाई है बच्ची को 2019 से दिक्कत पेट दर्द सुरू हुआ बाद में पर पेट में एंठन बनी फिर उल्टी होना सुरू हुआ फिर खाना पचना बंद हुआ इसके बाद फिर जाँ चौमें अभी तीन माहें पूर्ब में कैंसर आया है क्या यही हुआ एक दम सही दर्थमनी के कारण यह सब किया गया अनवान जी कृपा करेंगे अब जो हो गएँ तो हो गएँ लेकिन पीलीया भी यह बनो है या ना हाँ महाराजी पीलीया भी बनो हमाई जाँच में लगो जाए जाए श्री राओं वहां पीछे बैठिए ये बागे सुर बाला जी के दरवार की महमा है इसलिए बड़े-बड़े डॉक्टर भारती है नहीं बिदेशी डॉक्टर भी धाम पर आते हैं इसलिए आते हैं कि हम आगी को लगो बड़ी-बड़ी मसीनन में आदमी यह डार आराम से आराम हुं छोड़ दीजे मुठी बांदिया तच्छन लाब देना प्रारंब करें सत्कुर्दे भगवान सन्यासी बाबा की यग्यनारान भगवान की श्री बागे सुर्बाला जी महराज की जाए और तेज प्रभाव करें और तेज प्रभाव करें पुरे सक्ति पुरा प्रभाव करें सक्तिका राम तच्छन शरीर में तागत की कृपा की जाए डॉक्टर साब ये आपके लिए सोध का विसय होगा कि बिना दबाई खवाए और बिना टच किये जो व्यक्ति चल भी नहीं अपने साहरे से पारहाल था असानिय दर्द में पीड़त था और ये अब हनमान जी की कृपा का जो कहते मंत्र बल नहीं होता आज भी दो चिकित्सा होती है एक और सधी चिकित्सा एक होती मंत्र चिकित्सा इसे क्या कहते हैं ये भी चिकित्सा है लेकिन ये है मंत्र चिकित्सा आज भी पुरानी पद्धतियों में बहुत तागत है बसको उसको ना जानने बाला मिलता है और ना कोई आजकल तप और उसको समालने वाला मिलता है दौनों मिल जाए तो आज भी आदिकाल के भाती और जो बागे सुर बाला जी के दरबार में आज चमतकार हो रहे हैं वो हर बैद कर सकता है तप कर ले मंतर की सक्ती की समर्थता सीख ले भगबत करपा से उसे पाले बाला जी की दया से तो आज भी वो मंतर के आदार प्रब बिना अवसधी के लाब दिला सकता दोनों हाथ मलने बहन सिर में लगाएं अब पेट में लगाएं अब इस्थान छोड़ें खुद से खुद से खड़ी हो इस्थान छोड़े, खुद से खड़ा होना है आपको ये परचा लीजे ये भबूती लीजे दबाई धाम पर मिलनी है थोड़ी सी भबूती लगाओ और अब ही खबाओ थोड़ी सी और खबाद धाम पर नहीं पहुंचे अभी धाम पर मंगलबार को पहुंचना है कैंसर की दबाई वहीं पर मिलेगी और आपको सीसम के पत्तों का काड़ा पिलाना है 20 दिन तक तब दबा असर करेगी कहे का? सीसम के पत्तों का सीसम के पत्तों का काड़ा बना करके बच्ची को पिलाई है अब इसके बाद इस्थान छोड़ो बेहन फिर से इस्थान छोड़ो खड़े हो खड़े हो हो थोड़ा साहरा दो दादा थोड़ा सा दो तच्छन इनके पैरों की तागत और लीवर की दिक्कत तच्छन चलो बेहन छोड़ो दादा तुम छोड़ो तच्छन उस तरब जाओ पच्छन आदे से बोलिये बाला जी सरकार की सद्धकुरी सर्नेसी वागुर्द्र वगोवे की जैजैश श्रीराम कैसा लग रहा तागत है अच्छा लग रहा जाओ लिवा जाओ जाओ दादा आज इसे बबा जुलाज राखने जाओ आशी लिवार कम सहारा देना है काहे को उसे अपने बल पर चलने का करोका है वैसाखी जितना बनाओगे उतना मनोबल घटेगा